मॉर्निंग। सो ये एक नोटिस है जो कि नीट पीजी के लिए निकला है कल, लेकिन एज you know कि GKWorks या मेरा चैनल अभी हम पीजी counselling को इतना फॉलो अप नहीं करते, इसलिए मैं ये अपडेट्स आपको नहीं शेयर करता। लेकिन आज मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि you know PG कल से स्टार्ट होने वाली है और अपनी यूजी counselling उसके दो तीन दिन बाद स्टार्ट हो जानी चाहिए। लेकिन काफ़ी इसमें रूल्स ऐसे हैं जो कि हम एंटिसिपेट कर सकते हैं कि यूजी में भी आ जाएँगे और बड़े इंटरेस्टिंग है, और इसलिए शायद मैं ये वीडियो आपको बना रहा हूँ। जो पाँच पॉइंट है टोटल, बट चार हमारे मतलब के होंगे, और हो भी सकता ना हो, लेकिन लुकिंग एट दिस हो सकता है। और फिर से जो मेरे सुनने वाले हैं उनको अपना मेंटली प्रिपरेशन कर लेना चाहिए। देखिए पॉइंट नंबर वन बहुत क्लियर है, पहले कई बार बात हो चुकी है, तो कोई चिंता की बात, मतलब चिंता की बात तो है कि ऑल इंडिया कोटा के बाद राउंड टू के बाद सीट स्टेट को वापस नहीं जाएँगी। इन्होंने दोबारा से लिख दिया है कि पहले क्या होता था और अब से क्या हो रहा है, और मेरे ख्याल से ऐसा ही पेपर यूजी का भी आ जाएगा, लेकिन फिलहाल आया नहीं है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। तो जैसा हम जानते थे कि पहले दो राउंड की counselling होती थी और उसके बाद सीट्स स्टेट कोटा में वापस चली जाती थी, और इसी वजह से स्टेट्स हमेशा एमसीसी counselling को फॉलो करते थे बाय वन राउंड। लेकिन अब हम सभी जानते हैं यूजी में पीजी में पूरे चार राउंड होंगे और कोई भी सीट स्टेट को वापस नहीं जाएगी ऑल इंडिया कोटा वाली, राइट। लेकिन लोग ये भी सोच रहे थे कि अब ये खासकर जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है ये कैसे होगा, क्योंकि हिस्टोरिकली हम जानते ही हैं ना स्ट्रे वैकेंसी राउंड हमेशा इंस्टीट्यूट के लेवल पे होता है। और आपको एडवांस में बता दूं, ये पॉइंट नंबर पाँच बहुत काम का है, इसके साथ साथ समझने का। Offline stray vacancy round used to be conducted by respective central universities institute. Online stray vacancy round to be conducted by MCC, which means अभी स्टेट्स का तो देखिए जो ऑल इंडिया कोटा की सीट्स है उनका तो नहीं पता, क्लियरली उन्होंने मेंशन नहीं करा इसमें, because they have mentioned about central universities, AIIMS, JIPMER, AMU, BHU. Last year तक मुझे ध्यान है हमारे क्लाइंट्स भी गए थे। अगर जिपमर का जब स्ट्रे वैकेंसी राउंड था तो फ्लाइट लेके पौंडीचेरी गए, एम्स का स्ट्रे वैकेंसी राउंड तो सारे एम्स का दिल्ली में हुआ था, बीएचयू का बनारस में हुआ था, एएमयू का अलीगढ़ में हुआ था। लेकिन अब ये सारे भी ऑनलाइन ही होंगे, हमें कहीं पर भी जा जाके धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है। इसका एडवांटेज वही है कि अब हम ऑनलाइन है तो हम हर जगह पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बजाय कि एक एक जगह जाने के जहां हम लास्ट ईयर तक जा रहे थे। तो आप लोगों के लिए काफ़ी सुविधा हो जाएगी, काफ़ी आसानी हो जाएगी।
लेकिन पता नहीं उन्होंने यहाँ पर ये क्यों नहीं मेंशन किया है कि ऑल इंडिया कोटा की स्ट्रे वैकेंसी राउंड कैसे होगा। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि जब सेंट्रल का ऑनलाइन हो रहा है तो ऑल इंडिया कोटा की सीट्स तो वैसे ही एमसीसी को भरनी है, अब वो वापस आपको एक एक स्टेट में तो भेजेंगे नहीं। तो मान के चलिए जब ऑल इंडिया कोटा का भी राउंड थ्री, समझ रहे हैं बात को ना, जब एमसीसी का काम होता है, फिलहाल आप उसको भूल जाइए, डीम जो प्राइवेट है वो हम एम्स, जिपमर, बीएचयू, एएमयू जिसको हम कहते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, उसको कराती है। कोर्स वो डीयू के चार कॉलेज का भी, तीन कॉलेज का भी कराती है, एक्चुअली पांच का, वो एमसी, एलएचएमसी, वो भी सेपरेट लेके चलते हैं। बट उसके अलावा जो ऑल इंडिया कोटा था उसमें दो राउंड थे, पूरे चार राउंड होंगे। तो डेफिनेटली स्ट्रे वैकेंसी राउंड भी ऑनलाइन ही होगा। तीसरा भी हम अच्छी तरह जानते हैं, मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया था, हमने मैंने दो महीने पहले कह दिया था कि एक बार गवर्नमेंट ले आई है और देखिए हिंदुस्तान में सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से चलता है, तो ओबीसी का और डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन आ चुका है ऑल इंडिया कोटा में। दैट मीन्स कि रफली अगर 6000 सीटें थी हमारे पास ऑल इंडिया कोटा में, या अब 7000 हो गई थी, उसमें से जो जनरल कैटेगरी की सीट्स थी उनको पूरा 27% और प्लस 10% का नुकसान है, जो कि काफ़ी बड़ा नुकसान है। तो डेफिनेटली जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए ये बड़ा नुकसान है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि हम इसको इस, इस हिसाब से देखते हैं कि दिल्ली, राजस्थान की बहुत कॉम्पिटिटिव स्टेट्स है, बिहार, यहाँ कट ऑफ 600 के ऊपर ही रहती है और 600 क्या 610 के ऊपर रहती है। देखिए आप दिल्ली के जनरल कैटेगरी के बच्चे की तरफ से सोचिए, एक हज़ार सीटें दिल्ली में, तो आपके पास वैसे ही ऑल इंडिया कोटा से निकल गई पंद्रह परसेंट, आठ सौ पचास में से आपके पास चालीस परसेंट, तो तीन सौ सीटें थी। तो दिल्ली का जो जनरल कैटेगरी वाला बच्चा था वो दिल्ली की तीन सौ और ऑल इंडिया कोटा की छः हज़ार में से तकरीबन चार हज़ार सीटों पे फाइट मारता था, राइट। तो उसके पास एक तरह से साढ़े चार हज़ार सीटें हो जाती थी देखने के लिए। अब उन चार हज़ार में से जब दो हज़ार सीटें कम होती हैं और वो ओबीसी कोटा में चली जाती हैं, उसका नुकसान उस इस बच्चों को है कि इसके लिए जो टोटल सीट्स अवेलेबिलिटी है वो काफ़ी कम हो गई। दिल्ली जैसा स्टेट जो वैसे ही बड़ा कॉम्पिटिटिव था, दिल्ली, राजस्थान, बिहार, मैं बार बार कहता हूँ ये जो तीन स्टेट है जो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हैं, फॉलोड बाय हरियाणा, इनके बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है to get a seat, specially जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं, तो उनकी कट ऑफ और ऊपर जाने की पूरी उम्मीद है। और सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट ये नज़र आ रहा है, और ये वो चीज़ है जो बहुत चलती थी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में, और आप सुनते होंगे फ्रॉम कंसल्टेंट भी या जो ये कॉलेज वाले भी करते थे, ये काफ़ी बड़ा चेंज है। देखिए पहले क्या होता था, हम सभी जानते हैं हर, हर डीम्ड में पंद्रह परसेंट एन आर आई सीट्स हैं।
ऑफ कोर्स मुस्लिम माइनॉरिटी और जैन माइनॉरिटी, हमें पता ही है कि जैन माइनॉरिटी का एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है जो कि अपना गुजरात में है, और मुस्लिम माइनॉरिटी के अंदर तो जामिया हमदर्दिया जाता है दिल्ली वाला, राइट, और एक जैनोपोला है कर्नाटका में। तो ये जो यूनिवर्सिटीज़ थी, मेजोरिटी जो एनआरआई सीट की मैं बात करूँ, जो पंद्रह परसेंट बहुत हो जाता था डीम्ड में, अगर टोटल आठ हज़ार सीटें हैं करीबन, तो आप मान के चलिए ट्वेल्व हंड्रेड सीटें एनआरआई थी, इंक्लूडिंग इवन केएमसीज, राइट। अब राउंड थ्री के एंड तक पहले वेट किया जाता था after completion of mop up round. तो राउंड वन हो गया, राउंड टू हो गया, मॉप अप राउंड तो वैसे ही इनका ऑनलाइन ही होता था। उसके बाद मॉप अप राउंड खत्म होने के बाद स्ट्रे वैकेंसी राउंड में ही एनआरआई सीट जनरल बनती थी और तब आपको लो मार्क्स पे वो सीटें मिल जाती थी रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटीज में जाकर, जो लोग अपना अपना स्ट्रे वैकेंसी राउंड कंडक्ट कर रही हैं, राइट। लेकिन अब यूनिवर्सिटीज का इस पॉइंट पे फिलहाल मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन अगर ये रूल यूजी के लिए भी आता है, ये बहुत इंटरेस्टिंग समझ चीज समझिए। During the mop up round, which means mop up round देखिए चल रहा है, वो ये देखेंगे कि देखिए बाद में भी सीट तो बच सकती है, केएमसी मतलब कोई भी का एग्जाम्पल ले लो जिसके पास पच्चीस एनआरआई सीट है, फॉर्म ही दस लोगों ने भरा है। ये जानते हुए भी पहले जो सिस्टम था दस की दस सीटों को ऑफकोर्स सीट एलोकेट हो जाएगी, वो ले ना ले वो अलग बात है। अब जो बाकी पंद्रह सीटें बच गई, सिस्टम ये देख रहा है कि भाई टोटल एनआरआई की सीटें पच्चीस हैं, एप्लीकेशन ही दस है, फिर भी वो पंद्रह सीटें स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक बची रहती थी। लेकिन अब ड्यूरिंग मॉप अप राउंड ही बाकी जो पंद्रह सीटें हैं वो जनरल कैटेगरी के बच्चों को एलोकेट कर दी जाएंगी at the same fee structure of general category. Imagine कीजिए, जो हमें स्ट्रे तक रुकना पड़ता था, तो ये प्रोसेस पहले स्ट्रे में होती थी, अब ये हो जाएगी मॉप अप में। उसका एडवांटेज ये है कि वही अगर आपके किसी के कम स्कोर हैं और वो डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहता है, उसको मॉप अप राउंड में ही सीट मिल जाएगी। लेकिन मेरा मानना ये है कि जिसके बहुत ही कम मार्क्स थे उनके लिए थोड़ा नुकसान होने की उम्मीद है या संभावना है। उसकी वजह ये है, देखिए स्ट्रे मॉप अप राउंड में आपको कॉलेज में मौजूद होना पड़ता है, राइट। तो फिर से इसी एग्जाम्पल पे आते हैं, पच्चीस में से दस एनआरआई सीटें एप्लीकेशन आई, पंद्रह बच गई। अब वो पंद्रह स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कन्वर्ट होती थी, जो कि कैंडिडेट्स को यूनिवर्सिटी पहुंचना होता था, राइट। अब अगर आपने ऑनलाइन ही कन्वर्ट कर दी तो हम जैसे एमएमयू मुलाना का एग्जाम्पल लें या केएमसी का एग्जाम्पल लें कि उनकी मॉपअप में जनरल कट ऑफ या नॉर्मल कट ऑफ, आपको जानते हैं डीम्ड में कोई एस सी एस टी का कोटा तो होता नहीं है, कट ऑफ चल रही है चार सौ चालीस।
एनआरआई की तो सीट मिल रही है 200 नंबर पे, जो बाकी 15 सीटें हैं वो तो अब 430, 428, 420, 415 वाले बच्चों को मिल जाएंगी। 415 वाले बच्चे का फायदा हो गया, उसको स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक वेट नहीं करना पड़ेगा, उसको एक सेंट्रल, सेंट्रल वे में ही मिल जाएंगी। ऑन दी अदर हैंड 200 नंबर वाला बच्चा जब वो स्ट्रे वैकेंसी राउंड पे पहुंचता था यूनिवर्सिटी, उनको ये फ़ायदा होता था कि जो 400 नंबर वाले ये जो 15 सीटें बची थी ये उसको मिल जाती थी, क्योंकि 410 नंबर वाले कैंडिडेट स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पहुंच नहीं पाते थे, क्योंकि डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ पूरी इंडिया में अगर 45 हैं, हम 5 दिन के अंदर सारी ख़त्म हो रही हैं, तो आप एक बच्चा 45 जगह तो पहुंच नहीं सकता। आप हमेशा एक या दो जगह जाते हो और जहाँ भी जाते हो सोच के जाते हो कि सीट ले लेनी है। जो बहुत कम नंबर वाले बच्चे होते थे 200 250 वाले, उनको डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिल जाता था स्ट्रे मॉपअप में इस पॉइंट नंबर 2 की वजह से। और अगर ये चेंज अगर यूजी में भी हो गया तो उन बच्चों के लिए काफ़ी नुकसान है कम मार्क्स वाले थे। ये सब चीज़ें हैं, देखते हैं अब क्या होता है जब यूजी का नोटिफिकेशन आएगा। इसके हिसाब से जो मैंने कहा, जो हमारे भी काफ़ी क्लाइंट थे जिनको हमने प्रॉमिस किया था कि 50 नंबर है, कोई बात नहीं, आपको स्ट्रे मॉपअप में एक अच्छी ऑप्शन मिल जाएगी डीम्ड में, शायद हम गारंटी नहीं दे सकते और हमें अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ेगी। वही मैं कहता हूँ कि जो counselling प्रोसेस है, it is a ever changing process, बहुत चेंजेस हो रहे हैं, खासकर इस साल डिले की वजह से। ये जो ऑल इंडिया कोटा में सीट रिवल्ट ना होना, और ये जो पॉइंट नंबर 2 है, ये तो मेरे लिए बहुत मेजर पॉइंट है जो डीम्ड में है, क्योंकि डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में ही कम मार्क्स पर एडमिशन मिल जाता था स्ट्रे मॉपअप में। तो आप ज़रूर ध्यान से अपनी counselling कीजिए। I always say कि हायर अ प्रोफेशनल काउंसलर, हम नहीं तो और भी इंडिया में अच्छे और अच्छे counselling कंपनीज हैं जिनकी मैं भी रिस्पेक्ट करता हूँ, जिस, जिनके चैनल को मैं भी फॉलो करता हूँ, एंड वाइस वर्सा वो भी करते हैं मेरे चैनल को। हम में से किसी एक को हायर कीजिए और ठीक से काम कीजिए। जहाँ आप 1 करोड़ रुपए खर्च करने वाले हैं, 80 लाख रुपए खर्च करने वाले हैं, आप 50-70 हज़ार रुपये देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपका जो डिसीजन है, आपकी जो प्रोसेस है, आपका जो counselling है, वो बिल्कुल स्मूथ हो जाती है। तो धन्यवाद, नमस्कार।